Hello everyone, welcome in this channel. Student, today we will learn about the area and perimeter of different shapes. So let's begin this. Student, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि Perimeter क्या होता है। The distance around the object और फिगर। किसी भी फिगर या ऑब्जेक्ट के जो चारों तरफ का डिस्टेंस होता है उसे ही हम लोग बोलते हैं उसका Perimeter. जैसे यहाँ पर इसका Perimeter क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, और यहाँ पर ये आप देख ही पा रहे हैं, ठीक है। तो Perimeter क्या होता है, किसी भी ऑब्जेक्ट के चारों तरफ की जो दूरी होती है उसे ही हम लोग बोलते हैं Perimeter. नेक्स्ट हम लोग देखते हैं area क्या होता है। तो area वो अमाउंट ऑफ स्पेस होता है जो कोई शेप कवर करता है। जैसे इसका area क्या होगा, इसके अंदर का जो पूरा पार्ट है ये इसका area होगा। इस डायग्राम में भी वही होगा और इस डायग्राम में भी वही होगा। तो area जो total distance, total amount of space होता है उसको कहते हैं, और जो Perimeter होता है टोटल जो अराउंड की डिस्टेंस होती है उसे बोलते हैं। अब नेक्स्ट हम लोग इनके फॉर्मूलाज देख लेते हैं। जैसे अगर मैं बात करूँ rectangle की, तो rectangle के area का फॉर्मूला क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेथ। लेंथ को मल्टीप्लाई कर देते हैं ब्रेथ से तो हमें area फाइंड आउट हो जाता है। जैसे कि आपको पता था कि हमें अंदर का अमाउंट लेना होता है कि अंदर कितना पार्ट है वही उसका area होता है। और अगर नेक्स्ट बात करें इस rectangle के Perimeter की, तो rectangle के Perimeter का क्या हो जाएगा, इसके चारों तरफ की जो डिस्टेंस है उसको प्लस करेंगे तो इस तरह से इसका जो फॉर्मूला बन जाता है टू ब्रैकेट में एल प्लस बी हो जाता है, ठीक है। और अगर square की बात करें तो square के area का फॉर्मूला होता है साइड इंटू साइड। तो ए square का मतलब क्या हुआ, साइड इंटू साइड हो जाएगा, ठीक है। ए square का मतलब हुआ ए को ए के साथ मल्टीप्लाई किया गया है, क्लियर हो रहा है। और या तो कहीं पर लिखा होगा साइड इंटू साइड, तो इसका मतलब भी वही होता है, ठीक है। तो ये हो गया square का area. और इसका Perimeter क्या होता है, फोर इंटू साइड। ए क्या है यहाँ पर, साइड है, ठीक है। तो फोर इंटू साइड आप कर देंगे तो Perimeter मिल जाएगा। और नेक्स्ट है triangle का। Triangle का जो area होता है one by two height into base into height, ये और इसको मल्टीप्लाई करेंगे और इंटू वन बाई टू कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, इसका area फाइंड होगा। और अगर Perimeter की बात करेंगे तो इसकी सारी साइड को प्लस कर लेंगे तो इसका आपको Perimeter फाइंड हो जाएगा। आई थिंक ये आपको क्लियर हो गया होगा। तो सारे स्टूडेंट इसे अपनी कॉपी में सच एज नोट कर लेंगे। आप यहाँ पर Perimeter की डेफिनेशन राइट करेंगे और area की राइट करेंगे और ये फॉर्मूला अपनी कॉपी में सच एज नोट डाउन करेंगे। Now student, it's enough for today. We will meet once again in new video with new topic.